NCERT new book से Trigonometry चैप्टर से एग्जांपल नंबर टू करेंगे। देखिए काफी स्टूडेंट्स को इस क्वेश्चन में डाउट रहता है और ये क्वेश्चन है भी बहुत इंपॉर्टेंट। तो चलिए पढ़ते हैं question. If angle B and angle Q are acute angles such that sin B equal to sin Q, then prove that angle B equal to Q. देखो यहाँ पर angle B और angle Q acute angles दे रखे हैं, तो हमने यहाँ दो ट्रायंगल ले लिए, एक ट्रायंगल ले लिया ABC, दूसरा ट्रायंगल ले लिया PQR, और B और Q acute angle है ना, तो इसलिए हमने यहाँ पर B लिया और यहाँ पर हमने Q। यहाँ पर एक कंडीशन गिवन है कि sin B equal to sin Q, ये गिवन है। अब हमें प्रूव करना है angle B equal to angle Q, angle B equal to angle Q prove करना है। एक काम कर सकते हैं हम इसमें, हम इसमें जो हमने ट्रायंगल चैप्टर में सिमिलरिटी क्राइटेरिया लगाया था, अगर ये दोनों ट्रायंगल किसी तरह से सिमिलर हो गए तो हम आराम से angle B equal to angle Q prove कर सकते हैं। तो चलो पहले तो जो दे रखा था ना वो हम यहाँ लिख लेते हैं। गिवन है हमारा साइन बी, एक minute, sine B equal to sine Q। अब साइन क्या होता है मैं यहाँ पर एक बार बता देता हूँ। साइन होता है हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। अब बी है तो बी के अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर होगा हमारा ए सी और हाइपोटेन्यूज होगा ए बी, ठीक है। angle B है तो बी से सटी हुई साइड हमेशा बेस होगी और तीसरी साइड जो 90 डिग्री के जस्ट अपोजिट साइड हमेशा हाइपोटेन्यूज रहेगी। तो साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो साइन बी के अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर यानी ए सी अपॉन हाइपोटेन्यूज यानी कि ए बी। ये गिवन है इक्वल किसके, साइन क्यू के। साइन क्यू यानी कि बेस ये, परपेंडिकुलर ये और हाइपोटेन्यूज ये, यानी कि P R upon P Q, ठीक है। लिख देते हैं P R upon, sorry P R है अपॉन पी क्यू। ये चीज गिवन है, ठीक है। मैंने यहाँ से क्वेश्चन जो दे रखा था यहीं से लिखी है। अब देखो जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि इन दोनों ट्रायंगल को हमें सिमिलर करना पड़ेगा, तो सिमिलर करने के लिए जो हमने ट्रायंगल चैप्टर में पढ़ा था, एक ट्रायंगल की एक साइड दूसरे ट्रायंगल की दूसरी साइड। यहाँ अगर रेशियो देखा जाए तो A C upon A B, A C upon A B ये तो इसी साइड की यानी इसी ट्रायंगल की साइड हुई। यहाँ से अगर हम लें तो देखो इसको यहाँ लिख सकते हैं, इसको यहाँ लिख सकते हैं, मतलब कि हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, A C upon P R equal to और ए बी को यहाँ पहुंचा दो, A B upon P Q. इस तरह से हम ट्रांसपोज कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसे इसको भी कर सकते थे लेकिन इसको जरूरत नहीं है, हमें एक ही करनी है। तो देखो A C upon P R, यहाँ देखा जाए तो A C upon P R और A B upon P Q, A B upon P Q, इन दोनों ट्रायंगल के दो साइड को हमने यहाँ रेशियो में लिख लिया। और क्योंकि ये बीच में इक्वल लग रहा है, इसको हमने मान लिया एक कांस्टेंट, वो कांस्टेंट है हमारा के। बात समझ में आ गई, यहाँ हमने कांस्टेंट मान लिया। अब देखो दो साइड का हमें रेशियो मिला, तीसरे साइड के लिए हम एक काम करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम से हम पाइथागोरस थ्योरम की हेल्प लेकर हम बीसी और क्यू आर इन दोनों को निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ लिख लेते हैं in triangle A B C, A B C triangle में क्या होगा भाई, आ, ये होगा ना B C square plus A C square equal to A B square, यही तो होगा पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग। इस ट्रायंगल में ये 90 डिग्री है तो base square plus perpendicular square equal to hypotenuse का स्क्वायर, तो मैंने यहाँ लिख दिया। अगर मुझे बी सी स्क्वायर की वैल्यू पता करनी है तो बी सी स्क्वायर क्या आएगा, सॉरी यहाँ स्क्वायर था, बी सी स्क्वायर क्या आएगा, A B square minus A C square, या फिर आप डायरेक्ट इस तरह से लिख सकते हैं B C equal to square है ना, स्क्वायर हटा दो, दूसरी तरफ रूट लगा दो पूरे पे, क्या आ जाएगा A B square minus A C square. यहाँ तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो बी सी की वैल्यू आ गई ए बी और ए सी के फॉर्म में। सेम हम इस ट्रायंगल में भी हम लगा सकते हैं जो हमने यहाँ लिखा है पाइथागोरस थ्योरम। तो in triangle P Q A B C लिया तो यहाँ पे पी क्यू आर, चलो ट्रायंगल का नाम हम कोई भी दे सकते हैं। यहाँ पर भी हम ये दो साइड का स्क्वायर जैसे हमने यहाँ के, मैं इसको डायरेक्ट लिख देता हूँ, डायरेक्ट ये क्यू आर, क्योंकि यहाँ पर बी सी निकाला, यहाँ पर हम निकाल लेते हैं क्यू आर। तो क्यू आर की वैल्यू क्या आ जाएगी ट्रायंगल में, मतलब कि रूट के अंदर हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर माइनस की परपेंडिकुलर का स्क्वायर, मतलब कि P Q square minus P R square. इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जैसे हमने यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगाई थी सेम यहाँ पर भी हमने पाइथागोरस थ्योरम लगा दी। आप यहाँ लिख भी सकते हो using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem, ठीक है। चलो यहाँ पर भी आप लिख सकते थे। अब देखो यहाँ से BC और QR की वैल्यू आ गई। अब जैसे ये दो साइड का रेशियो था ऐसे इन दोनों साइड का रेशियो निकाल सकते हैं। उससे पहले हम एक काम और करते हैं, AC और AB इन दोनों साइड को K के फॉर्म में लिखते हैं। देखो किस तरह से समझो आप जरा, AC अपॉन PR, बीच में भूल जाओगे AB अपॉन PQ लिखा है, तो AC upon PR equal to K के बराबर है। तो यहां से आप लिख सकते हो, मैं यहाँ और करके लिख दे रहा हूँ, और AC equal to K into P R लिख सकते हैं ना, K अलग है, PR को मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई में पहुंचा दिया, बीच में इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, इक्वल है ना ये तीनों, ये मतलब कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट इक्वल है। तो AC upon P R equal to K, तो AC equal to क्या आएगा, K इंटू पी आर, मैं इंटू लगा देता हूँ, आप इसको कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो AC की वैल्यू आ गई K इंटू पी आर। ऐसे ही same A B equal to क्या आएगा, A इक्वल टू आएगा K इंटू पी क्यू, कोई वाले कोई दिक्कत वाली बात नहीं यहाँ तक, ठीक है। ये दोनों रिजल्ट हमें निकालने जरूरी हैं, क्योंकि अब हम इन दोनों साइड का रेशियो निकालने वाले, जैसे ये दोनों साइड का रेशियो था, अब हमने AC को यहाँ से K के फॉर्म में लिख दिया, ऐसे AB को K के फॉर्म में, ये जो नीचे डिनोमिनेटर है इनके फॉर्म में लिख दिया। इन ये रिजल्ट का हम यूज करने वाले हैं। देखो ये दो साइड हमने निकाली है रूट में, यानी पाइथागोरस थ्योरम का हेल्प लेके। अब यहाँ से जरा इनको लिखें, B C upon Q R क्या आएगा बताओ, B C upon Q R क्या आएगा, बी सी की वैल्यू ये है रूट में तो लिख देते हैं, रूट में A B square minus A C square और अपॉन में क्यू आर, क्यू आर की वैल्यू कितनी है लिख देते हैं P Q square minus P R square, ठीक है। अब देखो इसके आगे और सॉल्व करते हैं। ए क्या लिख दिया मैंने, ये ए बी स्क्वायर था ना, सॉरी ए बी स्क्वायर था। अब ए बी की वैल्यू हम यहाँ पे पहले जो निकाली ना के के फॉर्म में, के इंटू पी क्यू, तो आप ए बी की जगह आप ये लिख सकते हैं के इंटू पी क्यू, और क्योंकि स्क्वायर लगाए तो इसका भी हम स्क्वायर लगा के यहाँ पर लिख देंगे, क्या आ जाएगा के स्क्वायर और पी क्यू का होल स्क्वायर, ठीक है। पी क्यू क्योंकि एक साइड है इसलिए मैंने होल स्क्वायर लगा दिया। ए बी क्या था हमारा K into P R, sorry A B था के इंटू पी क्यू, तो यहाँ पे ए बी की जगह लिखा तो के का स्क्वायर और पी क्यू का square minus A C square. A C कितना है, ए सी है हमारा के इंटू पी आर, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा के स्क्वायर है ये, तो के का स्क्वायर और मल्टीप्लाई में पी आर का होल स्क्वायर। बात आपको समझ में आ गई। चलो अपॉन नीचे वाले को कुछ नहीं चेंज करना, ऐसे ही रहने देना है। क्यों ऐसे ही रहने देना मैं अभी आपको बताऊंगा। P Q square minus P R square, देखो हमने इसलिए नहीं चेंज किया क्योंकि ऊपर हमारा पी क्यू और पी आर के फॉर्म में आ रहा था, हमारा मेन मकसद है यहाँ से कि ये कुछ कैंसिल आउट हो जाए, ठीक है, इसलिए मैंने नहीं चेंज किया था। अब देखो यहाँ भी के स्क्वायर, यहाँ भी के स्क्वायर, यहाँ से हम कॉमन ले सकते हैं, के स्क्वायर के स्क्वायर कॉमन लेंगे, वो के बाहर आ जाएगा, ठीक है। चलो मैं एक स्टेप में तो यहाँ पर लिख ही देता हूँ, के स्क्वायर हमने यहाँ लिखा, ब्रैकेट में क्या आ जाएगा पी क्यू, पी क्यू का होल स्क्वायर माइनस, मैंने बड़ा ब्रैकेट लगा देता हूँ, P Q square minus K square बाहर ले लिया, क्या बचा पी आर का स्क्वायर, ठीक है, ये बड़ा ब्रैकेट स्क्वायर है, ठीक है। अपॉन इसको नीचे वाले को ऐसे ही रहने देना है, P Q square minus P R square. देखो इसके आगे हम एक काम करते हैं, इक्वल टू इधर ही कर देते हैं, के स्क्वायर रूट के अंदर है ये ब्रैकेट पूरा पूरा इसके साथ मल्टीप्लाई में के स्क्वायर के, तो के स्क्वायर जब रूट के अंदर है तो के बाहर आ जाएगा, के बाहर आ गया और सिर्फ रूट के अंदर क्या बचता है पी क्यू का whole square minus P R का होल स्क्वायर, यानी P, P Q square minus P R square. ये वाला पार्ट हटा देता हूँ, ठीक है। अपॉन नीचे रूट में जो है उसको ऐसे ही छाप देते हैं, यानी P Q square minus P R square. अब यहाँ अगर देखा जाए तो ये पूरा का पूरा रूट सेम है, तो ये पूरा का पूरा कैंसिल आउट हो गया, क्या बचा के, मतलब कि हमने क्या निकाला था, ये निकाला था B C upon Q R. भाई B C upon Q R को ही तो हम यहाँ सॉल्व कर रहे थे, तो B C upon Q R कितना आ गया, यहाँ से आ गया के। अब देखिए स्टार्टिंग में हमारा A C upon P R equal to A B upon P Q equal to क्या आया था, चलो इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन फर्स्ट, और ये जो आया B C upon Q R equal to K, इसको भी हम नाम दे देते हैं सेकंड। अब आपको समझ में आ गया कि हम क्या करने वाले हैं आगे। देखो यहाँ पर इनका रेशियो के के बराबर आया था, तो यहाँ पर इनका रेशियो के के बराबर आया, इसका मतलब फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड ये दोनों का रेशियो इक्वल टू इसके बराबर आ जाएगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से सब हम इनको, इनको हम सबको इक्वेट कर देते हैं। A C upon P R equal to A B upon P Q, ये हमने अभी फर्स्ट से इतना लिखा, इक्वल टू के के बराबर है, ये भी के के बराबर है, तो इसको भी हम इक्वल लिख देंगे, equal to B C upon Q R. अब जरा इस रेशियो को पूरे को फिगर में देखते हैं ट्रायंगल में। देखो A C upon P R, A C upon P R equal to A B upon P Q equal to B C upon Q R. इसका मतलब ये दोनों triangle S S S criteria से दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर हो गए। ठीक है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ it implies that by S S S criteria of similarity, सिर्फ इतना ही लिख दे रहा हूँ criteria, by S S S criteria से triangle A, triangle A B C similar हो गया ट्रायंगल पी क्यू आर के। अब ये जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए तो इनके एंगल भी इक्वल होंगे। ठीक है, तो हम यहाँ लिख देते हैं it implies that angle B equal to angle Q, angle B equal to angle Q, यही तो हमें प्रूव करना था। ठीक है, तो क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। उम्मीद करता हूं आपको इस समझ में आया होगा। सिमिलरिटी क्राइटेरिया बस आपको जानना इसमें जरूरी था, वैसे क्वेश्चन आसान था, थोड़ा लिखने में जरूर लेंदी है। ठीक है, आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको एक्सरसाइज के किसी क्वेश्चन में, कोई सी भी एक्सरसाइज के क्वेश्चन में डाउट हो तो आप प्लेलिस्ट चेक कर लेना, लिंक मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही। Okay, thank you.